हेलो फ्रेंट्स आपका अपने चलने स्टेड़ी पॉर जीनियस में स्वागत है गाइस बात यह कि इतनी ज्यादा हाइग कईसे जा सकती है बिहार बीपेसे एक्जाम के टीरी 2.0 में और यह बहुत एक जो है आपका बहुत ही ज्यादा सोचने वाली बात है कि अखिर इतनी ज सकते हैं आप और अगर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वाली बात की जाए तो सभी के सभी जितने भी रिजल्ट आए हैं गाइस वो सभी 80 के उपर गए हैं इंग्लिस का 82 है और हिंदी का सबसे ज़्यादा 80 एट सम्थिंग है गाइस तो कहीं न कहीं गाइस यह क्या हो रहा है ठीक है एक तो यह रीजन है और अगर बात की जाए गाइस तो कहीं न कहीं इन्होंने जो क्वालिफाइंग वाला अपका एक्जाम हुआ था तीस नंबर का जिसमें से इन्होंने 30% रखा था कि मिनमाम क्राइटेरिया आपको पास करना ही है वो इन्होंने हटा दिया तो कही इतनी ज्यादा हाई कटाप गई है अगर शायद न इसमें इंक्लूड होता तब तो न जाने कितना हलाकि ज्यादा उसका फर्क नहीं पड़ता एक ही दो नंबर का फर्क देखने को मिलता गाईस और इन्होंने यह भी का है कि हम वन कंडिडेट वन रिजर्ट नहीं दे कारे में तो इन्होंने सम्धिंग 2700 बताया था कि 4000 प्लस सप्लिमेंटर रिजल्ट हम निकालेंगे बट 26 या 2700 इन्होंने निकाला है तो कहीं न कहीं यह तो चली इनका तो फिर से निकालेंगे और इस बार तो जो है BPSC का डॉकुमेंट वरिफिकेशन नहीं कर रहें इसका सिच्छा विभाग तो कहीं कोई भी कंडिडेट्स जो है फॉर्म फिल कर सकता है आल ओवर इंडिया में यह तो बात इस वज़े से जो है हम लोग ने फॉर्म कर दिया ठीक देखिए इसमें क्या हो रहा गाइस यूपी वाले अधिक तर मोस्टली बच्चे इस एक्जाम में इंक्लूड हुए और अपने स्टेट में रहें अगर उसका एक्जाम यूपी का कंडिडेट है और यूपी का कोई भी एक्जाम क्वालिफाइक कर लेता है तो वह बिहार क्यों जाना चाहेगा गाइस ठीक है उसको अपना यूपी पसंद है और वह फिर वहां से रिजाइन करके यूपी में आ ज किये थे वहां से इस्तीफा देख के आ रहे हैं इंडिया तो आए दिन ये चीज़े निकल के आ रही है और कहीं नगहीं यूपी के कंडिडेट कंडिडेट जो है काफी सालों से इंतचार कर रहे थे कोई टीचर के वैकेंसी नहीं आई है और ये बिहार में अच्छा मौका म अच्छा मौका मिला और इसमें कहीं लोगों ने जो इसका फायदा भी उठाया है तो मेरा में मतलब कहने का यह था गाइस आखिर इतनी हाई कटाफ कैसे जा सकती है तो इसका रीजन यह है इसके रीजन जैसे कि गाई यही सामने निकल के आ रहे हैं तो आपने कौलिफाइं लेवल मिनिमम वाला ठीक है और दूसरी चीज क्या निकल के आई गाई दूसरी चीज यह निकल के आई कि बच्चा देखिए इसमें क्या हुआ कि प्राइमरी से बीड हट गया जब प्राइमरी से बीड हट गया तो बीड वाला बच्चा किर कहा जाएगा अपर प्राइमरी में जाएगा और अपर primary में यही एक मौका भी उसको मिला candidates को यही एक अच्छा मौका मिला कि वो इस मौके को भुना सके ठीक और कहीं न गई उसने primary में तैयारी अल्रेडी उसने की थी exam भी दिया था वो तो Supreme Court का अधेस आया इस वज़े से वो हड गया primary से तो अब इसको जब next chance मिला तो उन्होंने का कि नहीं हम इस बार मौका नहीं कवा सकते हैं काइदे से उन्होंने अच्छे से तैयारी की और कहीं ने कहीं इसमें subject wise भी था जैसे कि आपका math science अच्छा है तो आप उस से कर सकते हैं और हाँ जैसे कि sst के अगर बात की जाए तो इसमें भी चार्ट सब्जेक्ट के लिए आया था combination के लिए और इन्होंने क्या क्या फिर especially उस subject से question पूछे admit card जब आया आपका है तो वह बच्चा तो वही फिर option choose करेगा ना जिसमें उसकी अच्छी best तयारी है और जैसे कि इसमें आप subject combination का भी दिया था है जैसे कि math हो गया है sorry math ने English हो गया हिंदी हो गया Sanskrit और Urdu तो जो overall आपको देखने को मिलना cut up high किसमें गई तो six to eight वाले में गई गई है guys क्यों गई है क्योंकि इसमें बीड भी था और साथी साथ डियलेड वालों का भी था और जबकर 9th 10th और 11th 12th वाला है इसमें क्या था इसमें guys यह था कि इसमें इसमें सिर्फ बीड कही candidates जो है participate कर सकते थे ठीक है और क्योंकि उन्होंने बिहार का TET निकाला हो क्वालिपाइ किया हो वही लोग कर सकते थे तो इसमें double exam था इस वज़े से कई न गए इसकी cut off जो है कम देखनी को मिली है तो यह तमाम सारी चीज़े थी guys बाकी document verification start हो जाएगा कल से और जिन भी candidates क निकला है उनको best of luck आप जाइए और अच्छे से ज्वाइन कीजिएगा सारी चीजे हमने बता रखी है कौन कौन से documents आपको ले के जाना है तमाम सारी चीजे हमने बता रखी है और चले फिर मिलते next video में अगर कोई query है तो आपको जो है comment box में comment करके पूश सकते हैं आपको ज आलकिए आएंगा थांक य। वाचिंग वाचिंग थिस वीडियो